दोस्तों वीडियो पब्लिश करने के बाद में अगर आपके भी YouTube चैनल की वीडियोस रुक जाती है, यानी कि 10-15 Views से ऊपर नहीं जा पाती, तो ये वीडियो आपके लिए काफी अच्छी होने वाली है। इस वीडियो में मैंने कुछ आपको मेथड बताए है, कुछ सीक्रेट बताए हैं। अगर आप एक न्यू क्रिएटर है तो ये वीडियो आपके लिए और भी ज्यादा अच्छी होने वाली है। आपको बता दूं कि काफी मशक्कत के बाद कंटेंट ढूंढना पड़ता है, उसके बाद वीडियोस को शूट करना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है, उसके बाद टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन लगाने के बाद में वीडियोस को पब्लिश करना होता है। और जब वीडियोस हम पब्लिक करते हैं यानी कि पब्लिश करते हैं और हम अपने वीडियोस को बार-बार स्क्रॉल करके देखते रहते हैं क्या आखिर इस पे किस तरह से Views आ रहा है, क्या ये वीडियो अच्छी चल पा रही है या नहीं। अगर वो वीडियोस वहीं पे रुक जाती है 10-15 Views आने के बाद में, तो भाई बड़ा दुख होता है। तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और जो भी trick मैं आपको बताऊंगा, सबसे पहले मैंने अपने YouTube चैनल की वीडियोस पे अप्लाई किया, उसके बाद ही ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूं। और आपको पता है कि हम यहां पे YouTube टिप्स के रिगार्डिंग बढ़िया और ओरिजिनल वीडियोस अपलोड करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बटन है ना, इस बटन को आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों मेरा एक YouTube चैनल है जिसका नाम है इसरार मलिक और इस YouTube चैनल पे एक लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर है। इस चैनल पे मैंने काफी दिनों से काम नहीं किया है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो अर्निंग है वो काफी कम है। बट यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो कि एक घंटे में इस टाइम जो ये वीडियोज है वो दूसरे नंबर पे रैंक कर रही है। आखिर इस चैनल की क्या कंडीशन थी और मैंने क्या इसमें trick अपनाई है, और ये वीडियो आप देख लेना एक से दो दिन के बाद अच्छी परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद में आप दोस्तों देख सकते हो कि एक घंटे के बाद में यहाँ पे जो वीडियोस है दो सौ छियासठ सी, फिर दो सौ अट्ठारह, और यानी कि ये वीडियोस इस तरह से Views आते थे एक घंटे उन्नीस मिनट में। बट ये वीडियो अच्छा परफॉर्म कर रही है। मैंने इसमें क्या trick अपनाई है, वैसे इस वीडियो पे इतना Views नहीं है, बट यहाँ पे एक घंटे उन्नीस मिनट में दो सौ अट्ठारह Views जो आ रहे हैं ये भी काफी अच्छी बात है, क्योंकि मैंने इस पे कंटेंट चेंज किया है। तो यहाँ पे मैं एनालिटिक्स में जाता हूँ, गो टू वीडियो एनालिटिक्स, और उसके बाद यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो कि यहाँ पे दो सौ सैंतीस Views जो है ना परफॉर्म कर रही है, यानी कि ये वीडियोस जो है ना नीचे की तरफ चलनी चाहिए थी ऐसे, पर ये वीडियो यहां से उठ रही है। उसके बाद वॉच टाइम भी इसका जो है ना यहां पे जाके मर जाता है, बट ये वीडियो फिर भी ऊपर की तरफ जा रही है। इसका मतलब नोटिफिकेशन से एक सौ चौबीस Views आ चुके हैं और रिकमेंडेशन से 66 आ रहे हैं और सब्सक्रिप्शन फीड से बाईस आ रहे हैं और यहां की YouTube सर्च में भी ये आ रही है। आखिर इस वीडियो पे मैंने क्या किया है और क्या trick मैंने अप्लाई है तो मैं आपको यहां पे बता देता हूं। सबसे पहले इसकी रीच की भी बात करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हो इसका इंप्रेशन जो है ना बढ़ता जा रहा है और यहां पे क्लिक थ्रू रेट भले ही थोड़ा सा कम हुआ है क्योंकि इस टाइम रात के दस बज रहे हैं, तो इस वजह से ये वीडियो थोड़ा सा लेट होगी, पर मॉर्निंग में फिर दोबारा से अप होगी। अगर बात करें Views की तो ये भी अच्छा Views जा रहा है। एंगेजमेंट की बात करें तो वो टाइम भी इसमें अच्छा मिल रहा है। तो आखिर मैंने इसमें किया क्या है, तो यहां पे मैं जाता हूं डिटेल में, यानी कि एडिट ऑप्शंस में, और नीचे की तरफ जाता हूं मैं। यहां पे अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हो कि यहां पे इंस्टाग्राम मोनेटाइजेशन फ्रॉम फोर्टीन आ रहा है और यहां पे पंद्रह पे आ रहा है, तेरह पे आ रहा है, यानी कि मैंने यहां पे दोस्तों ये वीडियोस को टैग्स किया है। अब आपको एक बात बताना चाहता हूं कि यहां पे दोस्तों ये जो टैग्स है ना, Instagram reels monetization program launch, ठीक है, इस टैग्स का कोई मतलब नहीं है, आपको यहां से हटाना है, यानी कि जो आपके टैग्स यहां पे रैंक नहीं कर रहे हैं वो यहां से सारे आप हटा सकते हो। और यहां पे जो सजेशन में दिखा रहे हैं ना इंस्टाग्राम रील्स या फिर इंस्टाग्राम रील मोनेटाइजेशन, ये चीज आपको यहां पे क्लिक करके यहां पे लेके आनी है आपको, ठीक है। यहां पे आपको क्लिक करना है, यहां पे लेके आनी है और इसके बाद यहां पे लेके आनी है। इसका मतलब क्या होगा कि ये जो टैग्स है ना, ये आराम से यहाँ पे इजीली आप देख सकते हो कि यहाँ पे रैंक भी हो चुका है, ठीक है। और थोड़ी देर में अगर आप देखोगे तो ये भी यहाँ पे रैंक हो जाएगा। तो मैं और आपको यहाँ से सेव कर देना है। अब अभी जो मेरी वीडियोस है वो आप देख सकते हो 549 पे है, यानी कि एक्स्ट्रा ट्रैक यहाँ पे लग चुके हैं। तो ये मैं यहाँ पे हटा देता हूँ, ठीक है, अभी के लिए। तो आपको क्या करना है, ये चीज यहां से आपको ऐसे हटा देना है, ऐसे हटा देना, और जो टैग्स आपके नीचे रैंक कर रहे होंगे वो आपको डालना है। आपको बताना चाहूंगा ये कंप्यूटर की स्क्रीन है, ठीक है। आप भी यहां पे अपने लैपटॉप में, कंप्यूटर पे, या फिर आप अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर में जाके डेस्कटॉप मोड पे जाके आप इस तरह का फीचर यहां पे लेके आ सकते हैं। और आपको बता दूं कि इसका जो एक्सटेंशन है वो ट्यूब बड्डी है। ट्यूब बड्डी का इस्तेमाल अगर आपको करना नहीं आता, 4 से 5 दिन में वीडियोस आने वाली है, इसलिए भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, उस वीडियो को आपको जरूर से देखना है। साथ में एक बात याद रखने की है, जब भी वीडियोस आप पब्लिश करो तो आप कम से कम आधे से 1 घंटे के बाद चेक करते रहो कि मेरी वीडियोस क्या परफॉर्म कर रही है, मेरी वीडियोस क्या नीचे जा रही है या ऊपर जा रही है। अगर ऊपर जा रही है तो इसका मतलब है आपको ज्यादा चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी वीडियोस की परफॉर्म नीचे की एरो की तरफ आ रहा है तो इसका मतलब आपको यहां पे टैग्स चेंज करने की जरूरत है, या फिर थंबनेल चेंज करने की जरूरत है, या फिर टाइटल चेंज करने की जरूरत है। आज मैंने आपको सिर्फ टैग्स के बारे में बताया है, अगली बार मैं आपको टाइटल के बारे में भी बताऊंगा और साथ में दोस्तों यहां पे ट्यूब बड्डी के बारे में और साथ में थंबनेल के बारे में बताऊंगा, किस तरह से थंबनेल से खेला जाता है। इसलिए भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। यहां पर मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।